हेलो हमारी यूट्यूब फैमिली, मैं सभी लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने ही चैनल Patna ki Asha में। फ्रेंड देखिए, आज मैं आपको शाम का नाश्ता क्या बतला रही हूँ। ये देखिए, मैं थोड़ा एक प्याज को लेके चॉप कर ली हूँ अच्छी तरीके से। इसे आप ग्राइंड कर ले बढ़िया से फ्रेंड। और थोड़ा सा आप कैबेज, धनिया पत्ती, हरी मिर्ची, ये सबको भी मैं चॉपर में डाल के चॉप करूँगी। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। इस तरीके से आपको करके मैं बताऊंगी कि शाम का नाश्ता में आपको क्या बनाना है। देखिए फ्रेंड, ये मैं कैबेज है, पत्ता गोभी, इसको मैं चॉपर में चॉप कर ली हूँ। इसी तरह करके आपको सारे धनिया पत्ता, हरी मिर्ची, ये सब भी चॉपर में डाल के चॉप कर लेना है। और उसके बाद सबको क्या करना है फ्रेंड, इस तरीके से मिला दें। मिलाने पर इसमें मसाला में मैं हल्का फुल्का यूज करूँगी फ्रेंड। देखिए धनिया पत्ती है, टमाटर है, हरी मिर्ची है, ये सबको भी चॉप कर ली हूँ। ये सबको मैं क्या करूँगी, अच्छी तरीके से मिला देना है। और जब ये आपका मिल जाए तो इसमें आप नमक जो है फ्रेंड, वो वाइट वाला नमक का यूज नहीं करना है, आप काला नमक का यूज करें। काला नमक से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। सादा नमक का यूज ना करें, काला नमक का यूज करें। और थोड़ा सा आप इसमें मिर्च का पाउडर डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। हालांकि मैं इसमें हरी मिर्च का यूज की हूँ। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी खाना पसंद करते हैं तो आप थोड़ा सा मिर्च और यूज कर सकते हैं। और मसाला में सिर्फ आप इस, आप इसमें फ्रेंड चाट मसाला यूज करिए, या फिर अगर आपके पास मैगी मसाला हो तो वो भी यूज कर सकते हैं। मैं इसमें अभी आपको दिखाऊंगी। देखिए मैं चाट मसाला डालूंगी एक से दो चम्मच, और बस काला नमक डालना है। और मैं इसमें कुछ भी नहीं डालूंगी। बस देखिए हल्का फुल्का नाश्ता है शाम का, जो कि सेहत के लिए भी हेल्दी होना चाहिए, उस हिसाब से मैं बता रही हूँ। इसमें मैं कोई मसाला, कोई तेल, ज़्यादा तेल का भी यूज नहीं करना है। देखिए ये सब जो है सब हरी सब्जी है फ्रेंड। मैं ये हरी सब्जी से शाम का नाश्ता। अभी देखिए ये हमारा फिलिंग तैयार है। ये देखिए फ्रेंड, मैं थोड़ा सा सूजी ले ली हूँ, आप अपने हिसाब से ले, इसमें नापने का कोई ये नहीं है झंझट, आपको जितना ज़रूरत हो, जितना खर्च हो, उस हिसाब से आप बनाएं। मैं देखिए एक गिलास नाप के इसमें सूजी ली हूँ। आप थोड़ा सा इसमें हल्दी रख लें, हल्का सा रखना है फ्रेंड, ज़्यादा यूज ना करें हल्दी का। नमक ले लें और उसके बाद इसको क्या करना है, अच्छी तरीके से फेंट लेना है। देखिए थोड़ा सा इसे मिला के आप दो सेकंड छोड़ दें सूजी को। उसके बाद मैं क्या करूँगी फ्रेंड, मैं इसमें थोड़ा सा मैं दही का यूज नहीं कर रही हूँ। देखिए आप, मैं सूजी घोलने में मैं पानी का यूज की हूँ। अब मैं इसमें क्या करूँगी फ्रेंड, मैं मैं एक गिलास अगर ये ली हूँ, सूजी ली हूँ, तो मैं इसमें हाफ गिलास बेसन लूँगी। हाफ गिलास भी ले सकते हैं, हाफ गिलास से कम भी ले सकते हैं, लेकिन एक एक बराबर में ना ले।
अगर आप एक गिलास सूजी लिए हैं एक गिलास बेसन लेंगे तो वैसा मत कीजिएगा। सूजी अगर ज़्यादा लेना है, बेसन कम लेना है तो आप एक गिलास अगर सूजी है तो आप हाफ़ गिलास बेसन ले सकते हैं, उससे कम भी ले सकते हैं। देखिए इसको क्या करना है, अच्छी तरीके से पहले सूजी को फेंट लें। फेंटने के बाद मैं दो मिनट इसे रेस्ट में डालूँगी और उसके बाद देखिए मैं क्या करूँगी, इसमें मैं बेसन डालूँगी। बेसन मैं डालूँगी फ्रेंड, और उसके बाद मैं इसे अच्छी तरीके से मिलाना है। देखिए मैं बेसन डाल रही हूँ। अब बेसन डाल के मैं इसे थोड़ा देर मिलाऊँगी, नमक डालेंगे स्वाद हिसाब से, थोड़ा सा हल्का मिर्च का पाउडर यूज कर लें। बस इसमें और कुछ भी नहीं डालना है। बस ये आपका एक पेस्ट तैयार हो गया है। आज मैं इसी से आपको शाम का नाश्ता बताऊंगी, जो कि बिना तेल का लगेगा, जैसे कि आप पिज़्ज़ा खा रहे हैं फ्रेंड। ना मैं कोई, देखिए ना कोई मैं चीज़ का यूज की हूँ और ना कोई मैदा का यूज है। मैं घर में आपको एकदम घरेलू तरीके से बताऊंगी कि आप कैसे छोटा मोटा पिज़्ज़ा बना सकते हैं। बच्चों भी खुश हो जाएंगे, बड़े भी खुश हो जाएंगे। टेस्ट में बहुत अच्छा, लाजवाब, टेस्ट में कोई कमी नहीं है फ्रेंड। देखिए इस तरीके से आप अच्छी तरीके से घोल घोल लेना है। और उसके बाद क्या करना है फ्रेंड, आप तावा चढ़ा दें गैस पे। तावा चढ़ाने के बाद उस पर जब आपका गैस तावा जो है फ्रेंड वो थोड़ा सा हीट होना चाहिए, गर्म थोड़ा अच्छी तरीके से होना चाहिए। अगर गर्म नहीं होगा तो फिर ये सटने का डर रहता है। तावा को पूरी तरीके से गर्म कर लेना है। उसमें ऑयल का यूज मैं सिर्फ एक चम्मच करूँगी फ्रेंड, आप देखिएगा। तेल का मैं ज़्यादा यूज नहीं है इसमें, जो भी है हेल्दी है, बच्चे के लिए भी अच्छा है, बड़े के लिए भी अच्छा है, और बुज़ुर्ग लोग भी करेंगे तो उनके लिए भी अच्छा है। ये सबके सेहत के लिए अच्छा है। हेल्दी नाश्ता मैं बतला रही हूँ आपको। देखिए फ्रेंड मैं तावा चढ़ा दी हूँ। तावा जब हमारा देखिए मैं एक चम्मच तेल लूँ, आई मेरा तावा गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें ज़्यादा नहीं हमको कुछ करना है। एक कलछुल आप देखिए इसमें मैं डाली हूँ सूजी का पैटर्न। अब मैं देखिए ऊपर से जो मैं मसाला बना के तैयार की हुई हूँ सब्जी का, वेजिटेबल्स का, उसको मैं इसमें डालूँगी। और डाल के कुछ नहीं देना है फ्रेंड, क्योंकि मैं जो भी मसाला था मैं इसमें पहले मिला चुकी हूँ। अब इसे क्या करना है, गैस को थोड़ा सा, गैस का फ्लेम को आप कम कर दें। कम करने के बाद उसे दो से तीन मिनट इसे कम फ्लेम में इसे पकने दें कि इसका ऊपर का जो भी सब्जी है वो हल्का सा स्टीम हो जाए, पक जाए। और ये जो मैं बना रही हूँ ये भी पक जाए। ये बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड, आप भी ज़रूर अपने घर पे बनाएं। बच्चे तो बहुत खुश होंगे, बहुत खुशी से खाएंगे। बहुत टेस्टी नाश्ता है शाम का, हल्का फुल्का नाश्ता। आप बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं, चाहे तो आप सुबह में बच्चे के लंच का भी ये बहुत अच्छा नाश्ता है, हेल्दी भी है। ये ठंडा हो जाएगा तो भी अच्छा लगेगा खाने में। ये सूजी का है तो कुछ कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड। देखिए मेरा ये हो चुका है, देखिए ये पीलापन आ चुका है। अब मैं इसे क्या करूँगी, पलट दूँगी। पलट के मैं दोनों तरफ से हल्का हल्का इसे देखिए सेक सेक लेना है। अब देखिए ये वहाँ पे चिपक गया फ्रेंड, तो मैं उसे अभी कुछ भी नहीं करूँगी। थोड़ा अच्छी तरीके से इसे पकने देना है ढक कर।
तब फिर मैं इसे उठा आपको बताऊंगी कि इसके इसको आगे क्या करना है। अगर फ्रेंड आप लोग को हमारा वीडियो अच्छा लगता हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए कि मैं इसी तरह तरीके से आप लोग के लिए हल्का फुल्का नाश्ता का रेसिपी हर रोज़ लेके आती रहूँगी। अगर आप हमें सपोर्ट करेंगे तो हमारा हम आपके लिए हर रोज़ एक नया वीडियो लाएंगे और जो भी मैं वीडियो यहाँ अपलोड करूँगी आपको नोटिफिकेशन हमारे वीडियो का ज़रूर जाएगा। इसीलिए प्लीज़ सपोर्ट करें, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। देखिए फ्रेंड, मैं ये इसे पलट दी हूँ। देखिए लग रहा है ना कितना खूबसूरत हल्का फुल्का नाश्ता। आप समझिए ये आपका छोटा मोटा पिज़्ज़ा है, घर का पिज़्ज़ा ना, इसमें कोई चीज़ का मैं घरेलू चीज़ से आपको बताई हूँ। बच्चे भी खुश हो जाएंगे, बहुत खुशी से खाएंगे। और इसमें मैदा का भी मैं कोई यूज नहीं की हूँ फ्रेंड, जो भी है घरेलू चीज़ है, सब्जी है, ये सब चीज़ है, तो ये सेहत के लिए बहुत अच्छा चीज़ है। अब देखिए हमारा पक गया है। मैं क्या करूँगी फ्रेंड, मैं ऊपर से हल्का सा इसमें टमाटो सॉस का लगाऊंगी। देखिए इस तरीके से आप सारे में टमाटो सॉस और थोड़ा सा चिल्ली सॉस का आप यूज करें। इस तरीके से देखिए लग रहा है ना देखने में कितना खूबसूरत। ये खाने में भी विश्वास मानिए बहुत बहुत ही ज़्यादा टेस्ट, टेस्ट में तो कोई कमी नहीं है, टेस्ट से भरपूर है। देखिए ये हमारा बन गया है। मैं इसे अब निकालूंगी, दो मिनट मेरा ये हो चुका है। अब मैं इसे कुछ भी नहीं करूंगी, बस एक तरफ से इस तरफ से पकाना है, उस तरफ से पका ली। अब मैं इसे बस ऊपर से हल्का सॉस लगा देना है। अगर आपको चाट मसाला छिड़कना है तो हल्का सा ऊपर से छिड़क लीजिए और इसे निकाल के आप प्लेट में रख सकते हैं। अगर आप लोग को हमारा वीडियो अच्छा लगता है फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और देखिए ये नाश्ता जो है फ्रेंड वो बनाने में मेहनत तो कुछ भी नहीं है, मैं तो आपको शुरू से दिखाई हूँ, कोई मेहनत नहीं। हल्का फुल्का सब्जी काटिए, कटिंग करिए, चॉपर में चॉप कीजिए, बस आपका तैयार है नाश्ता। बस पाँच से दस मिनट में आपका हेल्दी नाश्ता रेडी हो जाएगा। आप शाम में बच्चों को बना के दे सकते हैं, जब बच्चे खेल के आते हैं तो खोजते हैं हल्का फुल्का नाश्ता, तो आप वो ये बना के उस उन्हें आराम से दे सकते हैं। हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। देखिए बस फिर से मैं आपको उसी तरीके से वही प्रोसेस बतला रही हूँ, उसी तरीके से देखिए इसे उसी तरीके से हमें बना लेना है। अगर आप इसका नीचे का परत थोड़ा सा मोटा बनाना चाहते हैं फ्रेंड तो आप इस पर और थोड़ा सा डाल सकते हैं। अब देखिए इसको फिर मैं ऊपर से इसी तरीके से डालूँगी और डाल के मैं इसे ढक के दो मिनट तक छोड़ दूंगी, क्योंकि जो भी हो इससे अच्छा तरीके से ये पक जाए। ऊपर मैं सब्जी जो यूज की हूँ फ्रेंड वो कच्चा सब्जी है, इसीलिए थोड़ा सा मैं इसे ढक के स्टीम करूँगी कि ऊपर का सब्जी जो है, मैं देखिए ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला भी छिड़क दी हूँ। आप भी चाहें तो छिड़क सकते हैं, थोड़ा सा चाट मसाला का यूज कर सकते हैं।
दो मिनट इसे ढक्कन से ढक के फ्रेंड इसे अच्छी तरीके से पकने दें कि ये अच्छी तरीके से सीज जाए, कच्चा ना रहे। और उसके बाद ये जब आपका पक जाएगा तो फिर मुझे उसी तरीके से मैं पलट दूँगी कि दोनों तरफ़ से अच्छी तरीके से स्टीम हो जाए, पक जाए। देखिए, मैं बेसन जो डाल डाली हूँ फ्रेंड, और ऊपर से मैं थोड़ा सा इसमें हल्दी डाली हूँ, इसलिए देखिए कितना खूबसूरत पीला पीला ये बन के रेडी हो गया है। अब इसे क्या करना है, फिर मैं उसी तरीके से ढक्कन से ढक दूँगी और ढकने के बाद मैं इसे थोड़ा सा देखिए मेरा पिज़्ज़ा फ्रेंड घर का पिज़्ज़ा रेडी है। आप उसके बाद इसे क्या करें, चक्कू से इस तरीके से काट ले। मैं आपको पिज़्ज़ा भी ज़रूर बतलाऊँगी, पिज़्ज़ा का भी रेसिपी फ्रेंड दूँगी मैं। मैं ये घरेलू तरीके से आपको बताई हूँ कि घर पे बच्चों को कैसे खुश करें बना के नाश्ता, शाम का हेल्दी नाश्ता। अगर आप लोग को हमारा वीडियो अच्छा लगा फ्रेंड तो प्लीज़ एक लाइक तो ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आपका सपोर्ट ही हमें आगे बढ़ाएगा, इसलिए प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। देखिए कितना सुंदर लग रहा है, आप सॉस के साथ खा सकते हैं। बच्चे को दीजिए, बड़े को दीजिए, बुज़ुर्ग को दीजिए, जो जिनको भी दीजिएगा फ्रेंड, ये बहुत प्रेम से खाएंगे और आपकी बहुत बड़ाई भी करेंगे। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड। Thank you.